तो Fauja Singh ने गौर से पाशो का चेहरा पढ़ लिया। उस चेहरे पर कोई तूफान नहीं था, पर थाली रखकर जब वो खामोश खिड़की के पास आकर बैठी तो Fauja Singh उसकी चुप्पी से डर गया। Fauja Singh का चाचा कहा करता था कि औरत जब हद से ज्यादा चुप हो जाए तो समझो बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। अब Fauja Singh सोच रहा था कि कौन सा तूफान होगा। पाशो चीखेगी, चिल्लाएगी, मिन्नतें डालेगी उसके आगे, पर नहीं, वो वो पीछे हटेगा नहीं। उसका फैसला अटल है। और Fauja Singh ने तेज तेज खाना शुरू कर दिया। तभी Fauja Singh को ध्यान आया कि पाशो ने अपने लिए थाली लगाई नहीं। कहानी दिल से इस एपिसोड में सुनिए कहानी Sikka, जिसे आपके लिए लिखा है डॉक्टर गीता डोगरा ने। ऑफिस पहुंचते ही Fauja Singh ने पहला काम यह किया कि रोजाना होने वाली मीटिंग को मुलतवी कर दिया। वो एकदम अकेला हो जाना चाहता था। उसका मन चाह रहा था कि वो अपने आप से बातें करे। उसने अपने कमरे का दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। फिर उसने खिड़कियां बंद की और पर्दे को फैला दिया। जब उसे इत्मीनान हो गया कि अब उसे कोई नहीं देख सकता तो वो अपनी कुर्सी से सिर टिकाकर बैठ गया। चाहता तो था कि दिमाग को कुछ पल आराम मिले, पर उसके भीतर एक द्वंद्व चल रहा था। रह रहकर उसे अपने पर भी गुस्सा आ रहा था। जब भी उसे गुस्सा आता था तो उसके कानों से अजीब सी शाएं शाएं की आवाजें उठती। वो कभी कानों में उंगलियां डालता, फिर निकाल देता। उसकी इस आदत को सिर्फ वही जानता था। हां, बचपन में निहाल को उसकी आदत मालूम थी। निहाल उसकी बुआ का लड़का था। छुट्टियों में अक्सर अमृतसर ननिहाल आता तो खेलते या उठते बैठते Fauja Singh से उसका झगड़ा हो जाता। दोनों हम उम्र थे। झगड़ा पड़ते और Fauja Singh गुस्से में आता और अक्सर स्वयं को काबू करने के लिए कानों में उंगलियां डाल लेता। तब निहाल उसकी स्थिति समझते आड़ुई ओए आड़ुई ओए आड़ुई कहकर चढ़ाता भाग जाता। <laughs> फिर Fauja Singh निहाल से बचता फिरता। निहाल तगड़ा जवान था। Fauja Singh उसके हाथों अक्सर पिट जाता था। अब तो निहाल लंदन चला गया है, पर Fauja Singh के मन से कभी उतरा ही नहीं। उसे अब भी जब भी गुस्सा आता है वो याद आ जाता है। ओह, उसने एकाएक सर थाम लिया। सोचना तो उसने पाशो के बारे में था, पर निहाल बीच में कहां से आ गया? कई दिनों से वो पाशो के साथ लुका छिपी खेल रहा था। अंदर आती है तो वो बाहर चला जाता है, रात पड़े तब तक घर पहुंचता है। पाशो दिन भर के काम काज में थक कर जब लेट जाती है, मुंह अंधेरे वो सैर को निकल जाता है, लंबी सैर को। कभी कंपनी बाग जाकर ठंडी खूही पर बैठ जाता है।
कभी यूं ही लॉरेंस रोड की चक्कर काटता उस समय घर पहुंचता है जब दफ्तर का समय लगभग हो चुका होता है। जल्दी जल्दी नहाने से फारिग हो दौड़ पड़ता था ऑफिस की तरफ। पाशु तो वैसे ही इन दिनों खुश है, सो वो फौजा सिंह के इस व्यवहार से चकित जरूर है पर दुखी नहीं है, क्योंकि फौजा सिंह के मन के भीतर कौन सी लड़ाई चल रही है वो नहीं जानती है। तो क्या करे वो? पाशु को कैसे समझाए कि उसे ये बच्चा नहीं चाहिए? पाशु तो बांझ थी, फिर ये चमत्कार कैसे हो गया? वो बुदबुदाया, प्रीत तो मारा गया ना, पाशु तो लग जाएगी अपने पेट के जने बच्चे के साथ, तो प्रीत उसे रोलने के वास्ते नहीं लाया मैं पाशु को, उसे इस बच्चे से निजात दिलानी ही पड़ेगी। बस हम तीन रहेंगे, मैं यानी फौजा सिंह, प्रीत और पाशु, बस बस। वो निहाल को भी नहीं बताएगा। वैसे भी अब निहाल के हाथों हर बार पिटा था फौजा सिंह, और पाशो को भी तो निहाल ने उसकी जिंदगी में धकेला था। वो तो प्रीत के साथ ही खुश था, उसे निहाल ने ही दूसरी शादी के लिए उकसाया था।
औरत के बिना घर भूतनी का डेरा होता है। फौजा सिंह, फिर तेरा आगे पीछे है कौन? करतार सिंह कहने को तो तेरा भाई है, लेकिन उसने कभी खबर ली है तेरी या प्रीत की? दुख सुख तो चलता ही है जिंदगी में, पर चाय पानी पूछने वाला भी तो कोई होना चाहिए।
नहीं निहाले, नई वाली आएगी तो प्रीत को कहां अच्छा समझेगी? कल को उसके बाल बच्चा हो गया तो प्रीत की दुनिया तो उजड़ ही जाएगी ना। मैं ये रिस्क नहीं ले सकता भाई, ना बिल्कुल नहीं। प्रीत को तो उसकी सगी मां जिसने अपने पेट से जन्म दिया वो छोड़कर चली गई दूसरे के साथ।
रहा ना आड़ू काड़ू, अरे बाल बच्चे तो तेरे ही हाथ हैं। फिर जिसके बारे में बात करने आया हूं, पांच साल होने पर भी जब उसे कुछ नहीं हुआ तो छोड़ दिया हरामियों ने। देखने में अच्छी है पर किस्मत की मारी है, लगता है बांझ ही है। बस ये वाहेगुरु का नाम लेकर फेरे कर ले और ले जा, तेरे घर में प्रीत को देखने भालने वाली आ जाएगी। अरे तू क्या ये नौकरी छोड़कर बैठा रहेगा प्रीत के पास?
प्रीत की किस्मत में प्यार होता तो सगी वाली ही क्यों भागती? मां बाप को भी शौक चराया था कि बाहर वाली है, करतार का ही कुछ संवर जाएगा। हम्म, भाग गई कमबख्त। घड़ी, टेप रिकॉर्डर, यहां तक कि साली कमीज तक उतरवा कर ले गई मेरी, वो जो साथ लाई थी। बस प्रीत को छोड़ गई रास्ते का कांटा समझकर। नहीं निहाले?
तो मर, निहाला भी मर गया तेरे लिए। नहीं आऊंगा कभी अम्बरसर। तेरे इरादे में कोई फर्क आए तो तू ही मजीठे आना।
और निहाला लौट गया। पांचवें दिन फौजा सिंह मजीठे आ गया। निहाले ने उसे कसकर जफ्फी डाली और फौजा सिंह अब लौटा तो पाशु साथ थी। पाशु तब कहां जानती थी कि फौजा सिंह उसे क्यों ब्याह लाया था, पर वो आज उसे बता देगा और यह भी बताएगा कि उसका फैसला क्या है।
पर पाशो ना मानी तो तो फिर हम दो ही रहेंगे, फौजा सिंह और प्रीत। बस हो गया फैसला, अब कोई बदलाव नहीं ना, बिल्कुल नहीं। वो तेज तेज कमरे के चक्कर काटने लगा। थोड़ी देर बाद उसने महसूस किया कि उसके कानों से अब कोई आवाज नहीं आ रही, तो वो कुर्सी पर बैठ गया। अब उसे दरवाजा खोल देना चाहिए, फैसला तो हो ही चुका था। फौजा सिंह का फैसला है, बदलने वाला तो है नहीं, बदलने का तो सवाल ही नहीं। पर हां, पाशो से कैसे कहेगा? और उसने फटाफट अपने दिमाग में एक खाका खींच लिया। फिर वो एक झटके से उठा और दरवाजा खोल लंबे लंबे डग भरता बाहर निकल गया। आज ही खत्म कर देगा सारा टांटा, कोई इंतजार नहीं, कोई भूमिका नहीं, सीधा स्पॉट बस। पाशो को बिना कुछ कहे सुने कार में बिठा अस्पताल ले गया। पाशो जब गाड़ी से उतरी तो उसने मुस्कुराते शर्मा कर अस्पताल में कदम रखा। लेडी डॉक्टर फौजा सिंह से परिचित थी, देखते ही मुस्कुराई।
क्यों फौजा सिंह जी, कोई खुशखबरी है क्या?
जवाब में पाशो मुस्कुराई तो डॉक्टर चहक गई।
कांग्रेचुलेशंस फौजा सिंह जी, लगता है घर में नई रौनक आने वाली है।
उसने पाशो को लेट जाने का संकेत किया तो फौजा सिंह के चेहरे पर रंग उड़ गया। प्रीत को नया साथी मिल गया तो वो कितना खुश होगा। लेडी डॉक्टर सचमुच खुश थी। पर फौजा सिंह, तेरी तो यही तही फिर जाएगी, वो बुदबुदाया। तभी डॉक्टर ने एक स्लिप लिखकर फौजा सिंह की ओर बढ़ा दी।
लीजिए, लेबोरेटरी में इनका टेस्ट करवाइए।
मैं कुछ कहना चाहता था। फौजा सिंह का गला खुश्क हो रहा था।
हाँ हाँ कहिए।
दरअसल मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए।
क्या?
पाशो एकाएक हड़बड़ा उठी। डॉक्टर भी अवाक थी। डॉक्टर साहिबा, आप तो जानती हैं प्रीत की मां उसे छोड़कर चली गई। मैं प्रीत के लिए ही जी रहा हूं, बस प्रीत और कुछ नहीं। मैं नहीं चाहता पाशो अपने बच्चे में उलझ जाए और मेरा प्रीत। पाशो को लगा वो गश खाकर गिर पड़ेगी। उसकी मुट्ठियां भींच गई।
कितने निर्दयी हो, मेरी जिंदगी में बड़ी मुश्किल से फूल खिला है। नहीं नहीं डॉक्टर साहिबा।
फौजा सिंह जी, आप इन्हें ले जाओ, अगले हफ्ते आप अकेले आना। वैसे अभी हमारे पास वक्त है, सोच लीजिए आप।
डॉक्टर ने पाशो के मन की हालत भी पढ़ ली थी। फौजा सिंह पाशो को लेकर लौट आया। पाशो ने न गुस्सा दिखाया न रोई, बस गुमसुम सी बैठी रही। रात को उसने फौजा सिंह के आगे खाने की थाली रख दी तो फौजा सिंह ने गौर से पाशो का चेहरा पढ़ लिया। उस चेहरे पर कोई तूफान नहीं था, पर थाली रखकर जब वो खामोश खिड़की के पास आकर बैठी तो फौजा सिंह उसकी चुप्पी से डर गया। फौजा सिंह का चाचा कहा करता था कि औरत जब हद से ज्यादा चुप हो जाए तो समझो बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। अब फौजा सिंह सोच रहा था कि कौन सा तूफान होगा।
पाशो चीखेगी, चिल्लाएगी, मिन्नतें डालेगी उसके आगे, पर नहीं, वो वो पीछे हटेगा नहीं। उसका फैसला अटल है। और Fauja Singh ने तेज तेज खाना शुरू कर दिया। तभी Fauja Singh को ध्यान आया कि पाशो ने अपने लिए थाली लगाई नहीं। तो, तुम्हारा खाना? पाशो चुप थी। मैं कुछ पूछ रहा था ना? इस बार वो गुर्राने लगा।
मन होगा तो खा लूंगी, अभी मन नहीं।
पाशो ने सहज ही जवाब दिया। Fauja Singh उठ खड़ा हुआ और उसके करीब आ गया। कोई निर्णय लिया?
निर्णय? क्यों? जो जैसा है चलने दो।
नहीं, प्रीत का हक किसी और को नहीं दूंगा मैं।
आप गलत सोचते ही क्यों हैं दारजी? मैं पहले प्रीत की मां हूं। जिस सुख के लिए मैं यहाँ आई वो प्रीत ने दिया। पांच साल मैं दोजख की आग में जलती रही, कभी गालियां कभी पिटना। बड़ी मुश्किल से ये सुख नसीब हुआ है और प्रीत के प्यार के सदके बांझ के कलंक से मैं मुक्त हो रही हूँ।
Fauja Singh ने फैसले बदलने नहीं सीखे पाशो। कह दिया सो कह दिया, ये बच्चा जन्म नहीं लेगा।
प्रीत को कोई कमी नहीं आएगी दारजी, मेरी कोख ना उजड़ने दो।
पाशो, मैंने तेरे साथ शादी ही इस वास्ते की थी कि तू बांझ थी और दूसरा बच्चा मेरी जिंदगी में नहीं आएगा, ये मैं सोच चुका था। ना ना पाशो, जो फैसला लिया सो लिया, तो फिर तो Fauja Singh के घर में नहीं रह सकती, कहीं और ठिकाना करना होगा।
वाह, मर्द की सोच में सचमुच कोई फर्क होता ही नहीं। <laughs> पहले निकाली गई कि बच्चा ना जन सकी और अब ये दोष हुआ कि कोख हरी क्यों हुई। औरत तो गई ना मर्द की हथेली का सिक्का, जिसमें Fauja Singh चित भी तेरी पट भी तेरी। पर Fauja Singh अब नहीं, पाशो बहुत मारा खा चुकी, अब तो ना चित तेरी ना ही पट, बस।
धीरे धीरे बेसुध होती गई। Fauja Singh अब चुप था।